सुप्रभात दोस्तों, मैं Satyam Kumar MPS motivators के माध्यम से आप सभी के सामने एक नया टॉपिक लेकर के आया हूँ। मेरा टॉपिक है सोलर सिस्टम यानी सौरमंडल। आइए हम लोग जानेंगे सौरमंडल किसे कहते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि सौरमंडल किसे कहते हैं। सौरमंडल में सूर्य और वह खगोलीय वस्तुएं सम्मिलित हैं जो एक दूसरे से गुरुत्वाकर्षक बल द्वारा बंधे हैं। किसी तारे के इर्द गिर्द परिक्रमा करते हुए उन खगोलीय वस्तुओं के समूह को ग्रहीय मंडल कहा जाता है जो अन्य तारे न हो, जैसे कि ग्रह, बौने ग्रह, प्राकृतिक उपग्रह, क्षुद्र ग्रह और खगोलीय धूल। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हमारे सौरमंडल में आठ ग्रह हैं। आइए हम स, उन सभी आठों ग्रहों के नाम जानते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ हमने आठों ग्रहों के नाम लिखे हैं और उनको इंग्लिश में क्या कहा जाता है वो भी लिखा है। तो आइए हम पढ़ते हैं इसे। बुध, जिसे इंग्लिश में मरकरी कहा जाता है, शुक्र वीनस, पृथ्वी अर्थ, मंगल Mars, Brihaspati Jupiter, Shani Saturn, Arun Uranus, Varun Neptune. अब हम लोग जानेंगे इन सभी को हम एक प्रोजेक्ट द्वारा जानेंगे। देख सकते हैं आप लोग, यहाँ सूरज है जो नारंगी रंग के गुब्बारे से दर्शाया गया है। यहाँ मरकरी यानी बुध बुध है। यहाँ वीनस यानी शुक्र है। यहाँ अर्थ अर्थ यानी हमारी पृथ्वी। उसके बाद मार्स, चौथे नंबर पे मार्स है जो कि मंगल जिसे हिंदी में कहा जाता है। यहाँ जुपिटर जो बृहस्पति के नाम से जाना जाता है। उसके बाद है हम लोग का सैटर्न जो शनि ग्रह होता है। यहाँ है यूरेनस, अरुण जिसे कहा जाता है। यहाँ नेपच्यून है जो कि सबसे अंतिम में है, जिसे हिंदी में वरुण कहा जाता है। आप सभी इसे एक बार अच्छे से देख लीजिए। यह बच्चों द्वारा बनाए गए प्रोजेक्ट में से एक है। तो आइए हम लोग इन आठों ग्रहों के बारे में जानकारियाँ हम लोग प्राप्त करते हैं। ये तो था सूरज के दूरी के अनुसार। अब हम लोग जानेंगे सबसे बड़े से छोटे के अनुसार, मतलब आकार के अनुसार। तो सबसे बड़ा है हमारा बृहस्पति ग्रह जो कि सबसे बड़ा है, और उसके बाद आता है हम लोग का शनि ग्रह। शनि ग्रह दूसरे नंबर पे सबसे बड़ा ग्रह है। उसके बाद हम लोग जानते हैं कि यूरेनस, यूरेनस तीसरे नंबर पे सबसे बड़ा ग्रह है।
उसके बाद अब हम लोग जानेंगे कि चौथा कौन सा ग्रह है। तो चौथा ग्रह है नेपच्यून यानी वरुण। वरुण चौथा सबसे बड़ा ग्रह है। उसके बाद अर्थ यानी हमारी पृथ्वी। पृथ्वी आकार में पाँचवें नंबर पे सबसे बड़ी ग्रह है। उसके बाद शुक्र छठे नंबर पे सबसे बड़ा ग्रह है। उसके बाद मंगल सातवें नंबर पे सबसे बड़ा ग्रह है और सबसे छोटा ग्रह है बुध, जो सबसे पहले होता है लेकिन यह सबसे छोटा ग्रह है। अगर इस तरह की जानकारी आप लोगों को और चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं कि कौन सा ग्रह किस रंग का होता है और उसके पास कितने उपग्रह हैं और उसकी कुछ विशेषताएं भी बताई गई हैं। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, इस पर पॉजिटिव कमेंट्स करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।